नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर सर्वप्रथम फिंगर के analysis के बाद पूरे हाथ का एनालिसिस कर आप सभी के सामने व्यक्त किया जाएगा। तो यहाँ देख सकते हैं कि फिंगर के लेंथ पाम के कंपैरिजन में शॉर्ट है, जो एक फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट को थोड़े जल्दबाजी व हड़बड़ी किस्म के व्यक्तित्व को दर्शाता है। शॉर्ट फिंगर एक प्रकार के इमीडिएट एक्शन लेने की टेंडेंसी को दर्शाता है। इस कंडीशन में व्यक्तित्व में थोड़ी जल्दबाजी पाई जाती है और वो इसलिए होती है क्योंकि किसी भी चीज़ को पाने की चाहत ज़्यादा पाई जाती है। इस कंडीशन में चुस्ती, स्फूर्ति और बहुत ज़्यादा उत्साहित होकर के कोई भी काम करने की युक्ति पाई जाती है। ऐसे जातक एक प्रकार से देखा जाए तो बहुत जल्दी अपनी एनर्जी को एक्सप्लोर कर देते हैं या बाहर निकाल देते हैं। उस कारण बहुत जल्दी बोर होना या एक प्रकार से कॉन्स्टेंटली कोई काम ना कर पाना, रुक रुक करके काम करने की आदत होती है। तो अगर आप यहाँ पर पेशेंस अच्छा रखें तो आपके हर काम में परफेक्शन या स्टेबिलिटी फिर अच्छा देखने को मिलने लगेगा। या सोच विचार का अगर दूरदर्शिता रख करके निर्णय लें तो और ज़्यादा स्टेबिलिटी आपके जीवन में आएगी। लिटिल फिंगर के लिए शॉर्ट है और ऊपर से इंडिपेंडेंट भी है, तो थोड़ा ज़िद्दी किस्म की प्रवृत्ति यहाँ पर यह दे देता है और शॉर्ट होने के कारण थोड़ा कम्युनिकेशन एरर होता है, तो पूरे मन की बात कभी किसी को नहीं कह पाते हैं और थोड़ा स्टेज फियर होना या रुक रुक करके बात करना या जो मैनेजमेंट है वो थोड़ा सा वीक होना, ये कॉम्बिनेशंस होता है। विष्णु सहस्त्र नाम सुनना या हमेशा गाय को चारा खिलाने से बुध की जो भी ये नेगेटिविटीज़ हैं ये सब खत्म होती है, तो पंचुअलिटी, मैनेजमेंट और कम्युनिकेशंस और वेल्थ, ये सारी चीज़ों में इंक्रीजमेंट होना शुरू होता है। थर्ड फिंगर के लिए ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो ये रिस्क टेकर बनाती है, तो कोई नया काम शुरू करने से पीछे नहीं हटते हैं। Hard working nature and approach यह क्रिएट करता है और खुद के एफर्ट मेहनत से बहुत ज़्यादा तरक्की कर पाते हैं। तो आपके द्वारा किया गया कोई भी मेहनत या प्रयास विफल या बेकार साबित नहीं होगा। फर्स्ट फिंगर का जब भी झुकाव सैटर्न की तरफ होता है तो आध्यात्मिक रुचि के साथ साथ धार्मिक किस्म की प्रवृत्ति को यह उत्पन्न करता है और थोड़ा डाउन टू अर्थ किस्म का आपका नेचर है, इस कारण से कई मरतबा अपना खुद का अधिकार भी खो देने की युक्ति यहाँ पर यह दर्शाता है। फिंगर के ऊपर सीधी खड़ी रेखाओं की श्रृंखला कुल मिलाकर के ठीक दिख रही है, तो यह फ्रेंडली नेचर एंड अप्रोच अच्छा देता है और इस कंडीशन में परिस्थिति के अनुसार बड़ी सरलता से अपने आप को ढाल पाने में सक्षम दिखाई देते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे तो फिंगर के जो आपके नोट्स हैं यह डेवलप कुल मिलाकर के ठीक है, तो यह स्पष्टवादी किस्म का नेचर देता है, तो सीधे स्पष्ट रूप से बातचीत करना या सुनना विचारना भी बेसिक नेचर में देखने को मिलता है। फेलेंजर्स की स्थिति वैसे ठीक है, इंटरनल मास आपका डेवलप ठीक है, तो स्टेमिना, एनर्जी या रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़िया रहेगा और थंब का साइज़ यहाँ पर आपका कुल मिलाकर के शॉर्ट है, तो टू द पॉइंट बात करना सुनना ही ज़्यादा पसंद करेंगे। बहुत जल्दी मूव ऑन कर जाना, लेट गो कर जाना, पुरानी बातों को भूल आगे बढ़ने की युक्ति ये देता है। एक नेगेटिव पॉइंट इसमें यही है कि कोई भी प्लानिंग प्रॉपरली एग्जीक्यूट नहीं कर पाते हैं या प्लानिंग के ऊपर कंसिस्टेंटली वर्क नहीं कर पाते हैं। रुक रुक करके काम करने की आदत यह देता है। विल पावर स्ट्रॉन्ग रहने के कारण जुनूनियत में कोई भी काम कर पाने की योग्यता प्राप्त होती है। पाम का जो यहाँ पर आपका साइज़ है वो रेक्टेंगुलर शेप में अवेलेबल है, तो शारीरिक मेहनत के बजाय मानसिक मेहनत अच्छे से कर पाने की युक्ति को यहाँ पर यह दर्शाता है। Lots of dream, desire and ambitions life के प्रति देखने को मिलते हैं। और अब यहाँ पर एक एक पर्वत कर सभी पर्वत रेखाओं के बारे में आपको अवगत किया जाएगा।
तो यहाँ सबसे पहले आप जुपिटर माउंट के रिगार्डिंग देखिए तो आपका जुपिटर माउंट पहली बात तो डेवलप बहुत अच्छा है। इस प्रकार का जुपिटर सोसाइटी में स्टेटस अच्छा देता है, रिस्पेक्टफुल पर्सनैलिटी क्रिएट करता है, सांसारिक सुख या पारिवारिक सुख की दृष्टिकोण से अच्छा माना जाता है। मैरिड लाइफ या फैमिली लाइफ के रिगार्डिंग ज़्यादा स्ट्रगल स्ट्रेसेस नहीं होता या सुख जो है शादी के बाद बहुत बढ़ता है। जितने भी ये आड़ी रेखाएं हैं ये सब के सब आपको आध्यात्मिक रुचि के साथ साथ दानवीर किस्म का व्यक्तित्व देगी, जिसके तहत दान धर्म या किसी भी प्रकार के हेल्प करने से कभी भी आप पीछे नहीं हटेंगे और सोशल वर्क करके या निस्वार्थ भाव से कोई भी श्रम करके जीवन में बहुत ज़्यादा प्रगति करते हुए या फिर भाग्य को मजबूत करते हुए देखने को मिलेंगे। आप बहुत ज़्यादा संस्कारी हैं, वैसे ही आपके बच्चे भी बहुत ज़्यादा लायक या संस्कारी देखने को मिलेंगे। और इस कंडीशन में मल्टीपल सोर्स ऑफ अर्निंग भी पाया जाता है तब जब कोई ना कोई इंडिपेंडेंट वर्क किया जाए या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड रहा जाए। सेल्फ एम्प्लॉयड का तात्पर्य वो हो गया जिसमें अपने किसी भी स्किल्स के द्वारा आप लोगों की हेल्प कर पा रहे हो या सर्विस दे पा रहे हो। तो जुपिटर जब अच्छा होता है तो नॉलेजेबल पर्सनैलिटी को क्रिएट करता है और सूर्य के ऊपर कोई भी नेगेटिव साइन नहीं है तो हंड्रेड परसेंट government job के चांसेस हैं। कब तक government job लगेगा? थर्टी फाइव के इस तक हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, क्योंकि उस समय आपकी जो माइंड लाइन है वो अलग ही भूमिका में चलना शुरू कर रही है और फिर उसका बहुत लॉन्ग वे से ये रन कर रही है। तो इस कंडीशन में जो थिंकिंग प्रोसेस है उसमें बढ़ोतरी होती है, लर्निंग कैपेबिलिटी बढ़ती है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ता है, बुद्धिमत्ता का सदुपयोग होता दिखाई देता है। तो इसीलिए जो अर्निंग कैपेबिलिटीज़ है मोस्ट प्रोबेबली इस पीरियड के बाद से बहुत आपका बढ़ जाने वाला रहेगा थर्टी फाइव से। तो government job के चांसेस तो पूरे हैं क्योंकि जुपिटर अच्छा रिस्पॉन्ड कर रहा है, सूर्य यानी सरकार के द्वारा लाभ मिलेगा और माइंड यानी कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्रैक होगा। इसीलिए आप लर्निंग के ऊपर विशेषकर ध्यान देवें। यहाँ पर जितनी भी बीच में रेखा आप देख पा रहे हैं, छोटी मोटी जितनी भी रेखाएं आपको दिख रही हैं, ये सब के सब प्रैक्टिकल स्पिरिचुअलिटी देती है। और इस कंडीशन में किसी भी प्रकार के सत्संग, भजन, कीर्तन जैसी चीज़ों में इन्वॉल्वमेंट आप जैसे जातकों का जब जब होता है तब तब इंटरनल पीस, हैप्पीनेस और भाग्योदय की स्थिति उत्पन्न होती है। इसलिए हमेशा दान धर्म जैसी चीज़ें करते रहना चाहिए ताकि भाग्य में जो है बढ़ोतरी देखने को मिले। जहाँ तक बात करें शनि के विषय में तो हृदय रेखा से कुछ रेखाएं निकली हुई हैं जो जिसे कहते हैं ट्रूथ लाइन, और इस कंडीशन में आप जैसे जातक झूठ, फरेब, दिखावटीपन, धोखेबाजी जैसी चीज़ों से दूर होते हैं। न्यायप्रिय किस्म का व्यक्तित्व तो होता है और इसे अपॉर्चुनिटी लाइन भी कहते हैं। और इसका तात्पर्य यह होता है कि आप जैसे जातक दूसरों की मदद करने से या सच का साथ देने से कभी भी पीछे नहीं हटते और कभी भी किसी भी चीज़ को पाने की चाहत हो और उसके रिगार्डिंग अपॉर्चुनिटी ना आए, ऐसी बात हो ही नहीं सकती। इसीलिए ये रेखाओं का काम होता है जीवन में बहुत अपॉर्चुनिटीज़ देना, रेगुलर बेस्ड इनकम देना, किसी प्रकार के रिसोर्सेज में कमी न करना। तो भाग्य की स्थिति अगर हम देखें तो वो प्रबल है, जागृत थोड़ा देरी से ज़रूर हो रही है, क्योंकि यहाँ पर भी हम भाग्य रेखा को अगर जज करें तो ये भी अराउंड थर्टी फोर के बाद से ही आपका जागृत हो रहा है। और अगर हम जीवन रेखा के उपरांत बात करें तो यहाँ पर भी जो एक सेल्फ मेड लक लाइन निकली हुई है वो भी अराउंड थर्टी एट में निकली हुई है।
दोनों में थोड़ा फ़र्क है। थर्टी फोर के आसपास से अर्निंग स्टार्ट हो जाएगी, थर्टी फाइव के आसपास से मेंटल जो एक प्रकार से रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है वो बढ़ेगा, और थर्टी एट के एज में जो भी डिज़ायर एम्बिशंस आपका जो भी रहा यहाँ पर मटेरियलिस्टिक चीज़ों के रिगार्डिंग, जैसे घर, सुख सुविधा या फिर गाड़ी या और भी अनदर, वो सारी चीज़ें पूरी होगी। तो यहाँ अगर हम देखें तो एक तरह से भाग्य की जो प्रबलता है वो तकरीबन थर्टी फोर के बाद से मजबूत हो रही है। तो हंड्रेड परसेंट थर्टी फाइव के एज में आपका जो है गवर्नमेंट जॉब के चांसेस पूरे हैं, क्योंकि भाग्य रेखा एट the end Saturn तक पहुँच रहा है और सैटर्न देता है internal peace and happiness, stability, और किसी भी काम का डेस्टिनेशन है वो, तो इसीलिए आप अपने मंजिल तक हंड्रेड परसेंट पहुँचेंगे। सूर्य की रेखा जब भी हृदय रेखा से प्रारंभ होती है तो जितना जीवन में सोचा हुआ रहता है उससे ज़्यादा ही नाम कमाते हैं। और अब आप जैसे जातकों का जीवन जो है तकरीबन छत्तीस के बाद से बहुत पॉजिटिव होता दिखाई देता है। जितना भी नाम इज्जत शोहरत है सब पैंतीस के बाद से आपका बढ़ेगा, इसीलिए फाइनेंशियल स्ट्रॉन्ग भी आप थर्टी फाइव के बाद में हो जाएंगे। अभी भी आपको प्राइवेट जॉब के रिगार्डिंग अपॉर्चुनिटीज़ आ जाएगी, लेकिन आपके ऊपर डिपेंड करता है कि अगर आप अपने, अगर आपने लर्निंग के ऊपर ध्यान, ध्यान दिया, स्टडीज़ के ऊपर अच्छा ध्यान दिया, कंसंट्रेशन किया, तो गवर्नमेंट जॉब मिलने में फिर दिक्कत नहीं आएगी। और अगर वहीं अगर माइंड डाइवर्ट करके कोई अनदर काम में इंगेज होगा तो फिर टाइम ही कहाँ दे पाएंगे आप स्टडीज़ में। तो यहाँ पर एक हल्का सा ट्रायंगल का भी साइन है, वो भी एक सिक्योर्ड फाइनेंशियल पोजीशन को इंडिकेट करता है कि आपको लाइफ में ज़्यादा फाइनेंस के रिगार्डिंग स्ट्रगल नहीं करना पड़ेगा थर्टी फाइव के बाद में। इसीलिए सूर्य रेखा की स्थिति प्रबल है, जो नाम इज्जत शोहरत से लेकर के धन प्राप्ति जैसे संपूर्ण योगों को निर्मित करती है। बीच में जो ये रेखा है इसे विद्या रेखा कहते हैं। दूसरों को एडवाइस या सजेशंस अच्छे से दे पाते हैं। और मरकरी माउंट के ऊपर एक से अत्यधिक रेखा मीठी बोली या आकर्षित व्यक्तित्व की निशानी होता है। फाइनेंस के रिगार्डिंग नॉलेज अच्छा गेन कर पाते हैं, कैलकुलेशन स्किल्स अच्छी होती है, हॉस्पिटैलिटी या सिंपैथेटिकल नेचर एंड अप्रोच देता है, मल्टीपल लैंग्वेजेस के ऊपर पकड़ अच्छी होती है। अपने बातों से अट्रैक्ट करना या दूसरों को प्रेरित, प्रभावित या कन्विंस करने की योग्यता ऐसा मरकरी बहुत अच्छा देता है। इसके अलावा हृदय रेखा के बारे में देखें तो आपकी जो हार्ट लाइन है वो यहाँ से सीधे निकलते हुए आपकी एक तो जुपिटर पे जा रही है स्ट्रेट और एक शाखा सीधे गई है जुपिटर के अपर पोजीशन में। स्ट्रेट जाने वाली रेखा व्यक्ति को कभी खाली बैठने नहीं देती, कुछ ना कुछ वर्क करना, अपने आप को बिजी रखना, किसी न किसी काम में इंगेज रखना, ये बेसिक नेचर में होता है। और अपर पोजीशन में जाने वाली रेखा थोड़ा इमोशनल, सेंटिमेंटल, साफ सुथरे दिल के व्यक्तित्व, soft hearted, pure hearted type of nature personality दर्शाती है, जिसके कारण दूसरों पर जल्दी ट्रस्ट करना, किसी प्रकार का छल कपट ना रखना और ऐसा बाइफोर्क का साइन, इसे जो है विष्णु सिंबल भी कहते हैं। और इस कंडीशन में यह स्टार्टिंग लाइफ थोड़ी टफ देता है, लेकिन जैसे जैसे उम्र बीतता है, ये किसी काम को लेकर के टाइम ड्यूरेशन बढ़ता है, वैसे वैसे ग्रोथ अच्छा देखने को मिलता है। दूसरा, अपने बात को सही ढंग से समझा पाने की युक्ति प्राप्त होती है। इस कंडीशन में जो सेंस ऑफ ह्यूमर है वो भी आप जैसे जातकों का अच्छा पाया जाता है। जो मंगल से एक रेखा आ रही है ये थोड़ा सा एग्रेशन खराब देती है, मांगलिक योग का निर्माण भी करती है, इसीलिए कुंडली मिलान करके ही मैरिज करना या फिर मंगल के रिगार्डिंग रेमेडीज़ करते रहना ज़रूरी होता है, क्योंकि मंगल का जो आग है वो कहीं ना कहीं मैरिड लाइफ में या फैमिली लाइफ में या चाइल्डहुड में डिस्टर्बेंस लाता है। अब जैसे यहाँ पर ये आपके माइंड और लाइफ लाइन को काट करके गया हुआ है उम्र सत्रह से लेकर के उन्नीस के बीच में, सत्रह अठारह के आसपास में, तो इसी पीरियड में आपको बहुत बड़ा एक्सीडेंट या फैमिली इशू या मेंटल स्ट्रेस प्रेशर से गुजरना भी पड़ा था। यहाँ पर आपको आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल अराउंड ट्वेंटी फोर के एज के आसपास तक रही, क्योंकि उस समय तक आपकी माइंड और लाइफ लाइन पूरी मर्ज चल रही है। इसके बाद आपकी माइंड लाइन थोड़ी इंडिपेंडेंट हुई, हल्का सा एक आइलैंड का फॉर्मेशन है जो थर्टी से लेकर के थर्टी थ्री के एज के बीच में अवेलेबल है, जो अगेन मेंटल लेवल का स्ट्रेस दे रहा है। लेकिन इसके बाद हम देखेंगे तो माइंड लाइन एकदम स्मूथली लॉन्ग रन कर रही है, जिसके कारण कहीं ना कहीं आपकी स्टडीज़ और आगे बढ़ेगी, आपकी लर्निंग और अच्छी होएगी और आउटर मार्स से कनेक्शन होने के कारण मेंटली स्ट्रॉन्ग होते हुए या मेंटली स्टेबल होते हुए सारे स्ट्रगलिंग या प्रेशराइज सिचुएशंस को ईजिली हैंडल टेकल करते हुए करेज यानी हिम्मत बढ़ते हुए, साहस बढ़ते हुए यहाँ पर यह दर्शाता है। लंबी मस्तिष्क रेखा में छोटी से छोटी पुरानी से पुरानी बातें क्लियर कट याद रहती हैं। कोई भी चीज़ जल्दी सीख समझ पाते हैं और विपरीत परिस्थिति माहौल लोगों का सामना डट करके करते हैं, क्योंकि बचपन में ही इतना सारा कष्ट देख लिया कि कुछ देखना बाकी नहीं है, तो बहुत आंतरिक रूप से मजबूत इस कंडीशन में पाया जाता है और पैसा से लेकर के सफलता, ये सारी चीज़ें जीवन में अच्छे से अर्जित कर पाने की योग्यता प्राप्त होती है। इसीलिए कॉम्पिटेटिव एग्जाम में क्रैक करने के संपूर्ण योग यहाँ पर आपके निर्मित हैं। लाइफ लाइन के ऊपर देख लेंगे तो लाइफ लाइन का flow middle of the palm आ रहा है और इसीलिए ये कहीं ना कहीं आपको जन्म स्थान से दूर भी ले जाएगा, स्पिरिचुअल ज़्यादा कनेक्शन देगा, आध्यात्मिक रुचि होने के साथ साथ घर परिवार को अच्छे से संभालने की युति और जन्म स्थान से दूर ही रसने बसने के संपूर्ण योगों को यह निर्मित कर रहा है। सहयोगी रेखा यहाँ उत्पन्न हो रही है उम्र तकरीबन थर्टी थ्री के बाद में, तो थर्टी थ्री के बाद से स्पाउस का या दूसरों का सपोर्ट अच्छा मिलेगा, जिससे किसी भी प्रकार का स्ट्रेस, स्ट्रगल या वरीज खत्म होगा और डिज़ायर, एम्बिशन पार्टनर या दूसरों के सपोर्ट से पूरे होंगे। शुक्र की स्थिति में देखेंगे आप तो बहुत सारी आड़ी रेखाएं हैं जो घरेलू तकलीफ, परेशानी या चिंता देती है, तो आपको कहीं ना कहीं ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग या फैमिली प्रेशर से दूर हटना पड़ेगा, तब जाके यहाँ की सीधी खड़ी रेखाओं का लाभ मिलेगा, जिसके अतिरिक्त ये अपॉर्चुनिटी देती है ताकि लाइफ स्टाइल बेटर हो, लग्जरीज कंफर्ट देती है, पैसा अच्छा देती है। तो अंततः शुक्र रिस्पॉन्ड अच्छा कर रहा है जो शौकीन किस्म के व्यक्तित्व को और आलीशान घर के सुख को और अच्छे धनार्जन के योगों को, कंफर्ट एंजॉय करने जैसे योगों को निर्मित करता है। अंदरूनी मंगल थोड़ा सा यहाँ वीक हो रहा है तो अपने फिजिकल फिटनेस पे ज़्यादा ध्यान दीजिए। आउटर मास डेवलप्ड अच्छा है तो साहस, जुनून, हौसला अच्छा है। शुक्र से भी रेखा आ रही है तो फैमिली को भी भरपूर सपोर्ट कर पाएंगे। केतु पर बायफोर का साइन है जो ट्रैवलिंग अच्छा देता है। चंद्र भी कुल मिलाकर के विकसित ठीक है, थोड़ी सी हल्की फुल्की आड़ी रेखाएं जो ध्यान भटका सकती हैं, लेकिन चंद्र आपका तब भी खराब नहीं दिख रहा है। खान पान, घूमने फिरने या कह सकते हैं कि सकारात्मक सोच रवैया यहाँ पर आपका है। मनी ट्रायंगल यहाँ पर हल्का सा इनकम्प्लीट है, इसलिए पैसा तो जीवन में आएगा अच्छा, रुकने नहीं वाला है, खर्चे ज़्यादा रहेंगे। तो आप सिर्फ अभी अपने हेल्थ के विषय में थोड़ा ध्यान दें, लर्निंग के ऊपर ध्यान दें। बहुत बेहतरीन लेवल का भाग्योदय, तरक्की, समृद्धि व खुशहाली आपके जीवन में निश्चित रूप से पैंतीस की उम्र में आने वाली है।
अगर हम देखें आपके लेफ्ट हैंड में तो यहाँ पर भी देख सकते हैं कि एग्रेशन थोड़ा आपका बचपन से ही ख़राब रहा है, लेकिन फिलहाल इसमें कंट्रोल हो जाता है क्योंकि 28 के बाद से एग्रेशन खत्म होता है। बायफोर्क के ऐसे साइन मल्टीटास्किंग नेचर और मल्टीपल इंटरेस्ट को भी इंडिकेट करते हैं। एक से ज़्यादा कला में माहिर होना या एक से ज़्यादा इंटरेस्ट होना, थोड़ा चतुर चालाक किस्म का व्यक्तित्व होना, तो अपॉर्चुनिटीज़ को अच्छे से ग्रैब करना, इंटेलिजेंसी कुल मिलाकर के बढ़िया होना। और भाग्य की स्थिति भी प्रबल जा रही है। और यहाँ पर एक रेखा जब इस प्रकार से जाती है तो इसे वी एल ऐसा कहा जाता है, जो एक प्रकार के एडिक्शन को भी इंडिकेट करता है। तो खान पान के ऊपर भी थोड़ा विशेषकर ध्यान रखें क्योंकि ये स्वास्थ्य संबंधी या पेट संबंधी विषय को लेकर के थोड़ा तकलीफ दे सकता है। बाकी कोई कमी तकलीफ परेशानी नहीं है और निश्चित रूप से भाग्योदय की स्थिति उत्पन्न होती दिखाई दे रही है। आशा करता हूँ आपके सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।